फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम जानेंगे शेयर मार्केट क्या है। अगर आप एक बिगनर्स हैं तो आपको कंप्लीट नॉलेज इस वीडियो में मिलेगी कि शेयर मार्केट क्या है, शेयर मार्केट में Invest किस प्रकार से किया जाता है, क्या आपको शेयर मार्केट में Invest करना चाहिए अथवा नहीं करना चाहिए। साथ ही इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि d mat अकाउंट और trading account क्या होता है और कैसे आप ऑनलाइन बहुत ही आसान स्टेप्स में अपना d mat अकाउंट और trading account ओपन कर सकते हैं।
आज इस वीडियो में हम जानेंगे शेयर मार्केट क्या है, सही शेयर का चुनाव कैसे करें, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कैसे करें, d mat अकाउंट क्या होता है, trading account क्या होता है और ऑनलाइन हम d mat और trading account को कैसे खोलेंगे। आइए इससे पहले हम जानते हैं भारत में दो प्रकार के लोग होते हैं। पहला प्रकार उन लोगों का होता है जो शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं और वो जब कुछ प्रॉफिट मिलने लगता है तो धीरे धीरे डे ट्रेडिंग में कूद जाते हैं और डे ट्रेडिंग में दिन रात वो शेयर मार्केट में शेयरों की खरीद फरोख्त करते हैं और अंत में बहुत सारा पैसा गंवा देते हैं। शेयर मार्केट में डे ट्रेडिंग करने वाले ऐसे बहुत कम व्यक्ति होंगे जो इस मार्केट में लाभ कमाते हैं। शेयर मार्केट में डे ट्रेडिंग करके पैसा कमाना शेर के मुंह से शिकार छीनने के बराबर है, लेकिन शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना बड़ा ही आसान है। देखिए, और दूसरा प्रकार जो है भारत में उन लोगों का है जो शेयर मार्केट के नाम से भी डरने लगते हैं। अगर कहीं शेयर मार्केट का नाम आ जाए तो वो उस जगह से दूर चले जाते हैं। और देखिए, यहाँ पर हम बात करेंगे शेयर मार्केट में किस प्रकार का रिटर्न मिलता है। देखिए, अभी हम यहाँ बात करें रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर की। यहाँ पर मैं रेट दिखा रहा हूँ आपको 16 अक्टूबर 2020 का, और ये है शेयर का रेट रिलायंस इंडस्ट्रीज का 2178। और देखिए, यही शेयर आज से लगभग सात महीने पहले 19 मार्च 2020 को देखिए कितने का था, 920 रुपये का। यानी कि देखिए 16 अक्टूबर को रिलायंस का शेयर है दो हज़ार एक सौ अठहत्तर रुपये और सात महीने पहले 19 मार्च 2020 को इसी शेयर का रेट था 920 रुपये। तो देखिए सात महीने में इस शेयर ने कितना प्रॉफिट दिया है, बारह सौ अट्ठावन रुपये प्रति शेयर। और प्रॉफिट देखिए कितना होगा, यहाँ पर फॉर्मूला मैंने लगाया है। देखिए 920 का कितना प्रतिशत बारह सौ अट्ठावन होगा, तो एक सौ छत्तीस दशमलव तिहत्तर प्रतिशत। यानी कि रिलायंस के शेयर ने पिछले सात माह से भी कम समय में एक सौ सैंतीस प्रतिशत का रिटर्न दिया है और छः माह से भी कम अवधि में आपका पैसा डबल हो गया है। ये तो हालिया उदाहरण था पिछले छः महीने का। अब देखिए एक दूसरा उदाहरण देखते हैं। अवंती फीड्स का नाम शायद आपने सुना होगा और इसका देखिए 16 अक्टूबर का जो इसका रेट है पाँच सौ तीन रुपये नब्बे पैसे। और देखिए अवंती फीड्स का जो शेयर है आज से 10 साल पहले, अब यहाँ 10 साल की बात कर रहे हैं, 10 साल पहले ये शेयर था एक रुपये चालीस पैसे का 30 अक्टूबर 2009 को। तो देखिए पिछले 10 साल में इसने इकतीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर परसेंट का रिटर्न दिया है। आप इस पर बिलीव नहीं करेंगे। देखिए ये गूगल की वेबसाइट में यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप खुद भी सर्च कर सकते हैं। अवंती फीड्स का जो शेयर है पिछले 10 साल में इसने इकतीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर परसेंट का रिटर्न दिया है। यानी कि देखिए क्या हुआ, 10 साल पहले अगर आपने दस हज़ार रुपये के अवंती फीड्स के शेयर लिए हैं तो आज उनकी वैल्यू पैंतीस लाख निन्यानवे हज़ार दो सौ पिचासी रुपये हो गई। ये केवल मैं यहाँ पर 10 साल की बात कर रहा हूँ। एक और उदाहरण देखते हैं। अगर आपने अवंती फीड्स का नाम नहीं सुना है तो आपने बजाज फाइनेंस लिमिटेड का नाम अवश्य सुना होगा।
बजाज फाइनेंस लिमिटेड का जो देखिए 16 अक्टूबर 2020 को जो शेयर का रेट है तीन हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये। और देखिए इसी बजाज फाइनेंस का जो रेट है आज से 10 साल पहले 2009 में 9 मार्च 2009 को बजाज फाइनेंस के शेयर का रेट था चार रुपये चौंसठ पैसे। तो दोस्तों देखिए, यदि 10 साल पहले आपने बजाज फाइनेंस में 10,000 के शेयर लिए होते तो आज उनकी वैल्यू हो गई होती उनसठ लाख छप्पन हज़ार आठ सौ छियानवे रुपये। तो देखिए 10 साल में इस प्रकार का रिटर्न अभी कुछ और है। अगर आप 30 या 40 साल की बात करें तो 30 या 40 साल में कुछ शेयर ऐसे भी हैं जिन्होंने एक लाख से डेढ़ लाख प्रतिशत का रिटर्न भी दिया है, जो कि विश्वास करने योग्य नहीं है। और वहीं पर देखिए एफडी में आजकल कितना रिटर्न मिल रहा है। फिक्स्ड डिपॉजिट में देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात कर रहा हूँ, जो देश का नंबर वन बैंक है, यहाँ पर 2.90 से लेकर के 4.40 तक आम लोगों के लिए और सीनियर सिटीजन के लिए 4.90। कहाँ ये 4 या 5 प्रतिशत का रिटर्न और कहाँ अभी हम बात कर रहे थे, यहाँ पर देखिए कितने परसेंट, और यहाँ पर अभी हमने बात की इकतीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर परसेंट। और बजाज फाइनेंस का जो शेयर है इसने देखिए कितना रिटर्न दिया है, उनतालीस हज़ार दो सौ तिरानवे परसेंट, उनतालीस हज़ार दो सौ तिरपन परसेंट दस साल में। और हम अभी एफडी में बात करें तो चार या पाँच परसेंट। तो एफडी और बैंकों की भी बात कर लें, देखिए यहाँ पर अधिकतर कुछ बैंक जो प्राइवेट सेक्टर के बैंक हैं, जैसे पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस आदि है, आठ प्रतिशत भी ये एफडी में इंटरेस्ट देते हैं। और अगर हम सेविंग अकाउंट में रिटर्न की बात करें तो पुनः एसबीआई का यहाँ पर दिखाना चाहूँगा मैं two point seven five percent, पौने तीन परसेंट, और कुछ बैंक चार प्रतिशत का रिटर्न भी दे रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पर तीस हज़ार पैंतीस हज़ार परसेंट का रिटर्न न भी कहें तो फिर भी हम कुछ अच्छा रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन कैसे, हमें जानना होगा कि शेयर मार्केट में कैसे Invest किया जाता है। तो इतना अच्छा रिटर्न मिलने के बाद भी देखिए लोग शेयर मार्केट से डरते क्यों हैं, इसके बहुत सारे कारण हैं। पहला कारण है हर्षद मेहता का नाम आपने सुना होगा, हर्षद मेहता स्कैम। इन्होंने बहुत बड़ा घोटाला किया था और लोग शेयर मार्केट के नाम से डरने लगते हैं। दूसरा, आपने केतन पारेख का नाम सुना होगा। केतन पारेख ने भी शेयर मार्केट में बहुत बड़ा घोटाला किया था, लेकिन ये घोटाला क्यों किया था, लोगों की जागरूकता की कमी के कारण। तो पहला कारण ये था। और दूसरा कारण देखिए, लोगों को जानकारी नहीं होती है शेयर मार्केट के बारे में। अगर आप सही शेयर का चुनाव करें और सही जगह अपना पैसा लगाएं तो निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। और सही जगह कैसे लगाएंगे, बिल्कुल आप सही स्थान पर आए हैं। इस वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखिएगा। शेयर मार्केट में कैसे Invest करना है ये आप बहुत ही आसान तरीके से जानेंगे। और देखिए तीसरा जो कारण है शेयर मार्केट से आम इंसान के दूर होने का, वो है डर। हमें डर होता है कि हमारा पैसा कहीं डूब ना जाए, लेकिन अगर आप सोच समझकर निवेश करेंगे तो आपका पैसा कभी डूब नहीं सकता है। और एक अन्य कारण है, लोगों में रिस्क लेने की आदत नहीं है। इंडिया में किसी भी प्रकार का कोई भी व्यक्ति रिस्क नहीं लेना चाहता है।
तो देखिए, साथ ही एक और कारण है टिप प्रोवाइडर। देखिए, जो टिप देने वाली कंपनियां हैं, अगर शायद आपने इंदौर का नाम सुना होगा, इंदौर में कोई व्यक्ति ऐसा नहीं होगा, अगर आप हर दूसरी दुकान में जाएं तो वहां पर आपको दुकानें मिल जाएंगी जो कि शेयर मार्केट से संबंधित टिप्स प्रोवाइड करते हैं और लोग उन पर विश्वास भी करते हैं। तो इन टिप्स प्रोवाइडर पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए। देखिए, आप एक आलू वाले से अगर सब्जी भी खरीदते हैं तो आप किसी दूसरे से पूछ करके कि ये आलू अच्छे हैं या बुरे हैं, कभी आप उस आलू को नहीं खरीदेंगे। आप उससे बहस करेंगे कि ये आलू मुझे अगर वो पचास रुपये किलो कह रहा है तो आप कहेंगे पैंतालीस दे दे, अड़तालीस, और बार बार उनको उलट पलट कर देखेंगे आलूओं को। लेकिन अगर आपको, आपको कोई डी एल एफ का शेयर जो कि साठ सत्तर हज़ार रुपये का शेयर एक शेयर है, अगर कोई टिप प्रोवाइडर आपसे कहता है कि आप डी एल एफ का शेयर ले लीजिए, तो बिना सोचे समझे आप उस शेयर को खरीद लेते हैं और उससे आपका नुकसान होता है। तो कभी भी टिप प्रोवाइडर पर भरोसा नहीं करना चाहिए। तो इस प्रकार ये कुछ कारण हैं जिसके कारण शेयर मार्केट में लोग इन्वेस्टमेंट से डरते हैं। लेकिन देखिए, अगर हमने यहाँ पर असफल और फ्रॉड लोगों की बात की तो कुछ सफल लोग भी हैं। जैसे देखिए, वारेन बफे को आप जानते होंगे और राकेश झुनझुनवाला, साथ ही राधा किशन दमानी, इसी प्रकार कुछ अन्य व्यक्ति हैं जो कि शेयर मार्केट में बहुत सफल हैं, लेकिन ये बड़ा सोच समझकर और रिसर्च करके इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो देखिए, अब हम बात कर लेते हैं शेयर मार्केट क्या है। आपने जान लिया शेयर मार्केट में अच्छा रिटर्न भी मिलता है, लेकिन कब? जब आप सही शेयर का चुनाव करें। तो शेयर क्या है, देखिए शेयर मार्केट को जानने से पहले हम जानते हैं शेयर। शेयर का अर्थ होता है हिस्सा, यानी कि आप विभिन्न कंपनियों में जैसे टाटा, बिरला, रिलायंस आदि कंपनियों में आप स्वयं हिस्सेदार बन सकते हैं। तो शेयर का अर्थ होता है हिस्सा, और ये हिस्सा किस में होता है? विभिन्न कंपनियों में। और देखिए, विभिन्न कंपनियों में जो ये हिस्सा है, जैसे कि टाटा कंपनी है, रिलायंस है, मारुति आदि है, इसमें आप अपना हिस्सा ले सकते हैं, अर्थात उसका शेयर अगर आप खरीदते हैं तो आप उसके हिस्सेदार बन जाते हैं। अभी हमने बात की शेयर क्या है, अब शेयर मार्केट क्या है। देखिए, शेयर मार्केट एक ऐसा स्थान है जहां पर कोई भी व्यक्ति शेयर मार्केट में लिस्टेड जो भी कंपनी होगी उसमें हिस्सेदार हो सकता है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, शेयर मार्केट में सारी कंपनियां लिस्टेड नहीं होती हैं। पहले उनका आईपीओ आता है, आईपीओ आपने सुना होगा। आईपीओ आने के बाद वो कंपनियां शेयर मार्केट में लिस्टेड हो जाती हैं और जो कंपनी शेयर मार्केट में लिस्टेड है आप उसका शेयर खरीद कर उसके मालिक बन सकते हैं और उस कंपनी के हिस्सेदार बन सकते हैं। तो शेयर मार्केट देखिए, कुछ लोग यहाँ पर क्या करते हैं, बेचते हैं शेयर को और कुछ खरीदते हैं। तो ये है शेयर मार्केट। अब हम बात करते हैं सही शेयर का चुनाव कैसे करें। तो देखिए, सही शेयर का चुनाव करने के लिए कुछ फंडामेंटल्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसके लिए यहाँ पर मैं कुछ बातों पर आपसे चर्चा करूंगा, बाकी हम आप कमेंट में कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में, और हम अगला वीडियो भी इसका बनाएंगे, उसमें हम इन सब बिंदुओं पर विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर हम संक्षेप में कुछ बातें जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए उस शेयर का चुनाव करने के लिए। तो देखिए, पहला क्या है, शेयर बास्केट आप अवश्य बनाएं। शेयर बास्केट का मतलब है बास्केट अर्थात टोकरी।
आप केवल एक शेयर ना खरीदें। अगर आपके पास एक लाख रुपए हैं तो ऐसा नहीं कि आपने लग, सोचा कोई शेयर बहुत अच्छा है और आपने एक लाख के पूरे शेयर उसी कंपनी के खरीद लिए, ऐसा आपने कदापि नहीं करना है। सबसे पहले आप शेयर बास्केट बनाएं, अर्थात आप अलग अलग शेयर का चुनाव करें और अलग अलग सेक्टर का चुनाव करें। साथ ही अलग अलग शेयर की जो मार्केट कैपिटल होती है, जैसे कहते हैं large cap, small cap, mid cap, उन कंपनियों का भी चुनाव करें ताकि आपका जो पोर्टफोलियो है वो विविधतापूर्ण हो जाए। और अगर किसी कंपनी का शेयर हो सकता है, देखिए शेयर मार्केट में थोड़ा बहुत रिस्क भी है, अगर हो सकता है कोई ऐसा कारण हो जाए किसी कंपनी में घाटा हो तो आपको दूसरी कंपनी से प्रॉफिट हो जाए और आप अंत में प्रॉफिट में ही रहें। तो इसीलिए इन बातों का ध्यान रखें। तो पहली चीज़ शेयर बास्केट अवश्य बनाएं। दूसरा पीई रेशियो। पीई रेशियो क्या होता है किसी भी कंपनी का या निफ्टी आदि का, उसको हम जानें तो उसके बारे में अभी हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। तीसरा, आप जिस कंपनी में निवेश कर रहे हैं, जैसा अभी मैंने कहा आलू भी आप खरीदते हैं तो आलू को उलट पलट करके देखते हैं कि ये आलू अच्छे हैं कि नहीं हैं, तो कंपनी की भी हमें जानकारी होनी चाहिए कि कंपनी कैसी है, अच्छी है, इसकी ग्रोथ कैसी होगी। चौथा है ईपीएस को जानें। तो ईपीएस क्या है? ईपीएस होता है अर्निंग पर शेयर, यानी कि पिछले पाँच साल में इस कंपनी की अर्निंग कैसी रही है और ये लगातार पिछले पाँच वर्षों में कम से कम बढ़ रही हो, उससे अधिक वर्षों में अगर बढ़े तो और अच्छी बात है। तो ईपीएस अर्निंग पर शेयर का भी हमें ध्यान रखना होगा। पांचवा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो है पीबी रेशियो को जानना। पीबी रेशियो क्या होता है? पीबी रेशियो का मतलब होता है प्राइस टू बुक रेशियो, अर्थात उस इंडस्ट्री में आप जिस भी इंडस्ट्री का शेयर ले रहे हैं तुलनात्मक रूप से औरों से कम हो उसका पीबी, तो ये भी हमें ध्यान रखना चाहिए। अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है कंपनी के उत्पाद की जानकारी हो। देखिए एक बहुत ही फंडामेंटल चीज़ है शेयर मार्केट में, जिस कंपनी का आप प्रोडक्ट यूज करते हैं और आपको लगता है कि ये कंपनी अच्छा करेगी तो आपको उस कंपनी में अवश्य इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। जैसे देखिए आप सुबह उठते हैं, कोई साबुन यूज करते हैं, माना आप डव साबुन यूज करते हैं या आप पेस्ट कोई भी किसी, माना आप कॉलगेट यूज करते हैं, तो आपको लगता है कि अगर कॉलगेट अच्छा पेस्ट है तो निश्चित ही वो कंपनी ग्रोथ करेगी और आप भी उस कंपनी में अगर हिस्सेदार बनते हैं तो आपको भी प्रॉफिट होगा। अब गाड़ी चलाते हैं, देखिए मान लिया आप मारुति की गाड़ी चलाते हैं या होंडा की गाड़ी चलाते हैं, आपकी जो गाड़ी है उस गाड़ी के बारे में आपको पता है कि क्या इसमें कोई कमियां हैं, क्या इस गाड़ी में कोई खूबियां हैं। अगर आपकी गाड़ी जो आप चला रहे हैं उसमें कोई खूबियां हैं तो निश्चित ही वो गाड़ी आप भी खरीदोगे और लोग भी खरीदेंगे। तो इसका मतलब आपका जो प्रोडक्ट है, जो कंपनी है, वो निश्चित ही भविष्य में ग्रोथ करेगी और आप भी ग्रोथ करेंगे अगर उस कंपनी का हिस्सा आप हिस्सेदार बनते हैं, उसमें आप शेयर लेते हैं। तो आपको जहां भी आप निवेश कर रहे हैं उस कंपनी के उत्पाद की अवश्य जानकारी होनी चाहिए। यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बिंदु है, आप जिस फील्ड से संबंधित हैं, माना आप गाड़ियों से संबंधित फील्ड से हैं तो आप गाड़ियों, जो गाड़ियाँ आपको अच्छी लगती हैं, जो कंपनी अच्छी लगती हैं, जैसे टाटा है, आपकी महिंद्रा है, मारुति है, उस कंपनी में लगाइए। अगर आप किसी अन्य इंडस्ट्री में है, माना हेल्थ इंडस्ट्री में है, तो वहाँ देखिए कौन सी दवा सबसे अच्छा कर रही है, तो उस फील्ड में लगाइए। तो ये आप ध्यान रखिएगा ताकि आपको आने वाले फ्यूचर में भी उस कंपनी के बारे में जानकारी सदैव बनी रहे, आपको अलग से एफर्ट करने की आवश्यकता न पड़े। और देखिए अगला है R O E. R O E क्या होता है? रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी कि जो आपका शेयर है उसमें रिटर्न कैसा मिल रहा है, और ये कोशिश हो कि आपका 20% से अधिक होना चाहिए आर ओ ई। और अगला है डी ई। डी ई का मतलब होता है डेट ऑन इक्विटी, यानी कि debt to equity ratio. Debt to equity company का जो कर्ज है वो कितना है, और ये आप ध्यान रखिएगा वो एक से कम होना चाहिए। डेट टू इक्विटी रेशियो जो है एक से कम होना चाहिए, और अगर यह आधा है या जीरो डेट है तो ये बहुत अच्छा है, फिर आपको उस कंपनी में Invest करने के लिए सोचना चाहिए। अगला है पीएस रेशियो। पीएस रेशियो का मतलब होता है price on sales ratio. Price on sales ratio कम से कम होना चाहिए, इसकी वैल्यू कम से कम हो तो आप उस शेयर में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इन बातों का आपने अवश्य ध्यान रखना चाहिए। इनके बारे में विस्तारपूर्वक हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। तो अब यहाँ पर हम देखिए कुछ चीज़ों की बात कर लेते हैं। शेयर बास्केट, शेयर बास्केट जो मैंने कहा अलग अलग कंपनियों के शेयर हों आपके पास और अलग अलग सेक्टर के शेयर होने चाहिए, साथ ही अलग अलग मार्केट कैपिटल के शेयर होने चाहिए, लार्ज कैप, स्मॉल कैप और मिड कैप। अब देखिए जो सबसे महत्वपूर्ण है किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने के लिए पीई रेशियो। तो देखिए पीई रेशियो क्या होता है? Price earning ratio. Price earning ratio का मतलब है कि कंपनी की शेयर जो है उसका प्राइस कितना है और उसकी अर्निंग क्या है, इन दोनों का अनुपात क्या है, तो ये सबसे महत्वपूर्ण है। पी रेशियो के बारे में देखिए यहाँ पर कुछ और बातें हम करेंगे। पी रेशियो साधारण शब्दों में आप समझ लीजिए, आप कितना निवेश करेंगे बदले में आपको कितना रिटर्न मिलेगा। मतलब सौ रुपये आप लगा रहे हैं तो बदले में आपको कितना मिलेगा, एक सौ बीस मिलेगा, एक सौ तीस मिलेगा, एक सौ पचास मिलेगा, ये होता है पीई रेशियो। तो देखिए पी रेशियो निफ्टी का भी होता है और इंडिविजुअल किसी शेयर का भी, जैसे रिलायंस का है, टाटा का है, मारुति का है। तो पी रेशियो क्या होता है, देखिए अब यहाँ निफ्टी फिफ्टी की बात कर लेते हैं हम। निफ्टी के जिक्र आया तो निफ्टी फिफ्टी क्या है, यह एक इंडेक्स है, यह चुनिंदा पचास कंपनियों का एक इंडेक्स है। और देखिए निफ्टी फिफ्टी में ये कंपनियां हैं, रिलायंस है, H D F C bank है, इन्फी है, H D F C, T C S, I C I C I bank. तो जो पचास चुनिंदा कंपनियां हैं उनको मिला करके एक इंडेक्स बनता है। अर्थात अगर देखिए ये कंपनियां मान लिया इन कंपनियों में ग्रोथ हो रही है तो निफ्टी फिफ्टी भी बढ़ेगा, और इन कंपनियों में अगर ग्रोथ नहीं हो रही है, ये इन कंपनियों के शेयर घट रहे हैं तो निफ्टी फिफ्टी का रेट भी घटेगा। तो निफ्टी फिफ्टी। और देखिए इसी प्रकार एक एनएसई भी है। एनएसई का मतलब है नेशनल stock exchange, अर्थात यह नेशनल stock exchange एक ऐसा एक्सचेंज है जिसमें शेयर की खरोद खरीद और फरोख्त की जाती है। इसी प्रकार एनएसई देखिए, और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बावन में।
और बीएसई देखिए बॉम्बे stock exchange, जैसे एनएसई है नेशनल stock exchange, इसी प्रकार है एक दूसरा एक्सचेंज जिसे कहते हैं बॉम्बे stock exchange, इसी प्रकार सेंसेक्स भी होता है। तो पुनः हम बात करते हैं पी रेशियो। तो देखिए P ratio, price to earning ratio, किसी भी कंपनी का देखिए प्राइस पर शेयर अगर ऊपर जा रहा है और अर्निंग पर शेयर नीचे जा रही है तो देखिए उसका पी रेशियो कम होगा। तो देखिए पी रेशियो में एक महत्वपूर्ण बात, पी रेशियो जितना कम होगा उतना अच्छा है। तो देखिए यहाँ पुनः एक उदाहरण दिखा रहा हूँ मैं आपको रिलायंस इंडस्ट्रीज का। इसका पी रेशियो जो वर्तमान में है 14.2 है और ये अधिकांशतया क्या होता है, 10 से लेके 30 के बीच होता है और कभी ये 10 से कम और 30 से अधिक भी हो सकता है, लेकिन अधिकांशतया किसी भी कंपनी का या निफ्टी का <clears throat> पी रेशियो 10 से लेके 30 के बीच में होता है। देखिए यहाँ पर रिलायंस का पीईओ 14.2 है, वहीं पर देखिए इसका जो अन्य जो इससे संबंधित कंपनियां हैं इस इंडस्ट्री से संबंधित, उनका पी रेशियो 10.8 है। इसका मतलब अभी हमें जो ये शेयर है रिलायंस का ये थोड़ा महंगा है। अगर ये पी रेशियो थोड़ा घट करके नीचे आ जाए तो फिर आप इस कंपनी में निवेश कर सकते हैं। तो पी रेशियो जितना कम होगा उतना ही देखिए we can tell from its P ratio 14.22, जबकि इसी सेक्टर में अन्य जो कंपनियां हैं इस सेक्टर का एवरेज पी है 7.3। इसका मतलब है हमें जो रिलायंस का शेयर है अभी थोड़ा महंगा है। तो देखिए सीधा सा पी रेशियो का मतलब है जितना कम होगा पी रेशियो उतना आपके लिए अच्छा होगा। पी रेशियो के जिस कंपनी का कम है इसका मतलब है कि कम निवेश में आपको ज़्यादा रिटर्न मिलने की संभावना रहती है। और पी रेशियो का एक अर्थ यह भी है कि कम दाम में आपको अधिक शेयर मिल जाएंगे। अब हम अगला जो बिंदु है उस पर बात करते हैं, निवेश कैसे करें। तो देखिए शेयर मार्केट में निवेश करने के लिए आपको दो चीज़ों की आवश्यकता होती है, एक होता है डीमैट अकाउंट, दूसरा होता है trading account. तो पहले हम बात कर लेते हैं डीमैट अकाउंट। देखिए डीमैट अकाउंट क्या होता है, इसे डीमैटरियलाइज्ड अकाउंट भी कहते हैं। यह एक ऐसा अकाउंट है जिसमें कि आपकी जो फाइनेंशियल सिक्योरिटीज होती हैं, जैसे कि इक्विटी या डेट होते हैं, चाहे आपके शेयर हों या कोई किसी भी प्रकार के डेट हों, तो वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में उस अकाउंट में रखे जाते हैं, तो उसे कहते हैं हम डीमैट अकाउंट। और ये डीमैट अकाउंट आपका एक हो सकता है, इसमें आप इसके साथ बहुत सारे trading account भी खोल सकते हैं। तो ये है डीमैट अकाउंट। और दूसरा है trading account. देखिए trading account क्या होता है, trading account is an investment account. इसमें आप क्या करते हैं, शेयरों की खरीद फरोख्त करते हैं, शेयर खरीदते हैं बेचते हैं। तो trading account अलग है और डीमैट अकाउंट अलग। आपका एक डीमैट अकाउंट हो सकता है और trading account आप विभिन्न अलग-अलग ब्रोकरेज में, विभिन्न कंपनियों में अलग-अलग भी खोल सकते हैं, या डीमैट अकाउंट भी आप एक से अधिक खोल सकते हैं, लेकिन एक ही डीमैट अकाउंट से भी आप सारे trading account अपने चला सकते हैं। तो डीमैट अकाउंट में रखे जाते हैं आपके शेयर, और trading account क्या होता है, आपके जो शेयर हैं खरीदे और बेचे जाते हैं दिन प्रतिदिन के आधार पर।
और उनको रखा कहाँ जाएगा? डीमैट अकाउंट में। तो ये दो महत्वपूर्ण थे। अब देखिए online account opening, demat account और trading account का हम कैसे ओपन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरा खुद का भी जीरोधा में अकाउंट है। ये सबसे बढ़िया ऑनलाइन अकाउंट खोलने के लिए एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं। और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जिसमें आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं। तो ज़ेरोधा में ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने के लिए देखिए आपके मोबाइल में एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी के बाद आप बहुत ही आसान स्टेप्स में अपना ऑनलाइन अकाउंट खोल सकते हैं। तो इसके लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। आपके पास पैन नंबर होना चाहिए, आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। अगर ये तीन चीज़ें हैं तो आप ऑनलाइन बहुत ही आसान स्टेप्स में अपना अकाउंट खोल सकते हैं। इसके लिए आप क्या करेंगे, किसी भी ब्राउज़र में ज़ीरोधा डॉट कॉम टाइप कीजिए और ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग में आप क्लिक करेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से आप देखिए यहाँ पर दिया है, आप पैन कार्ड और उससे आधार से अपना एक ओटीपी आपके मोबाइल में आएगा, उससे आप वेरीफाई करेंगे तो आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। और देखिए इसमें कितना समय लगता है, 24 से 48 घंटे में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। और इसके चार्जेस देखिए, अगर आप केवल ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट खोलते हैं तो दो सौ रुपये और कमोडिटी अकाउंट खोलते हैं, कमोडिटी जैसे गोल्ड सिल्वर आदि होता है शेयर के साथ साथ, उस अकाउंट को भी खोलते हैं तो तीन सौ रुपये में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। और देखिए नीचे क्या लिखा है, अगर आप ऑफलाइन इस अकाउंट को खोलते हैं तो आपको तीन सौ रुपये और चार्ज देना पड़ेगा, यानी कि ऑफलाइन खोलने में छः सौ रुपये लगेंगे, लेकिन आप घर बैठे बैठे तीन चीज़ों के आधार पर, आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड और आपका मोबाइल उससे रजिस्टर्ड होना चाहिए, बैंक अकाउंट आपके पास होना चाहिए, इन तीन चीज़ों के आधार पर आप आसानी से ऑनलाइन अकाउंट बहुत ही आसान स्टेप्स में खोल सकते हैं। तो इस प्रकार देखिए ये ज़ीरोधा अकाउंट का यहाँ पर आपको देखिए मार्केट वॉच एक ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है, आप मोबाइल में काइट एप्लीकेशन है, उसके माध्यम से बहुत आसानी से, बहुत ही इजी प्लेटफॉर्म है ज़ीरोधा का, जिसमें आप बहुत आसानी से, अगर आप नए हैं तो शेयरों की खरीद और फ़रोख्त बहुत आसानी से कर सकते हैं। और इसमें जो चार्जेज हैं वो भी बहुत नॉमिनल है, बहुत कम है। और अगर आप लंबे समय के लिए शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो इसमें आपको इतने कम चार्जेज होंगे, लगभग ना के बराबर। कुछ जो है टैक्स आदि ज़रूर लगेंगे, लेकिन किसी भी प्रकार का अन्य कोई चार्ज आपको महसूस इसमें नहीं होगा। तो यहाँ पर एक बात मैं आपसे कहना चाहूँगा, शेयर मार्केट में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये ध्यान रखिएगा कि लंबे समय के लिए अवश्य निवेश करें। शेयर मार्केट ऐसा स्थान नहीं है कि आपने पैसे लगाए और रातों रात आप करोड़पति बन गए। इस प्रकार का जो विचारधारा है उसी के कारण शेयर मार्केट में लोग लॉस करते हैं। जैसे कि हम देखिए कहीं पर कोई प्लॉट आज भी खरीदते हैं तो उस प्लॉट को हम बहुत लंबे समय तक रखते हैं, लेकिन शेयर मार्केट में हम चाहते हैं कि रातों रात हम करोड़पति बन जाएं, जो कि संभव नहीं है। लेकिन अगर आप सही शेयर का चुनाव करें और सही जगह पर इन्वेस्टमेंट करें तो सबसे अच्छा रिटर्न आपको शेयर मार्केट से मिल सकता है।
तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में अवश्य कमेंट कीजिएगा। मैं अगला जो इस सीरीज़ का वीडियो होगा उसमें विस्तार पूर्वक अन्य बिंदुओं के बारे में, जैसे कि पीबी है, ईपीएस है, आरओई है और डेट टू इक्विटी रेशियो आदि है, इसके बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करूंगा। साथ ही कुछ ऐसे बेस्ट स्टॉक्स आपके लिए लेकर के आऊँगा जिससे आप शेयर मार्केट में बहुत ही आसान तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकें। पुनः इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को अवश्य शेयर करें ताकि वो भी शेयर मार्केट के बारे में आसानी से जानकारी प्राप्त कर सकें।
अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर।